मुस्लिम डिबेट के एक और वीडियो में आपका स्वागत है।
मुल्तान से, झेलम से, मद्रास से, और उसके बाद उस मट्टी से ना वो बाकायदा आदम का पुतला बनाता है और उसमें फूंक मारता है, वो बंदा बंद बन जाता है। अच्छा, अब वो उसके पास मट्टी खत्म हो जाती है, कहता है मैंने तो औरत भी बनानी है, मैं क्या करूं? फिर वो सोचता है कि जनाब इसकी पसली से ना, इसकी वखी से हम, पहले मैं सोचता था कि जनाब ये माइथोलॉजी का कोई मसला है, औरतों को चूंकि रिलीजन ने मर्दों से इंफीरियर साबित करना था इसलिए आदम की पसली से हव्वा को बरामद किया गया। जिस तरह से जिस फार्मूले पर आप मट्टी इकट्ठी करके आदम को बना रहे हैं, उसी फार्मूले पर आप हव्वा को भी बना सकते थे कि नहीं, आपने हव्वा को आदम की पसली से बरामद किया। अगर आप इसकी डाटा डिटेलिंग के अंदर जाएं और इसके अंदर आप बाकायदा डेविल्स एडवोकेट का किरदार अदा करें, तो मैं अक्सर मौलवियों से पूछा करता हूं कि आदम की पसली से जो हव्वा बरामद की गई थी वो 18 साल की थी या 9 महीने की थी? अब 18 साल की जो हव्वा है वो तो बरामद नहीं हो सकती क्योंकि पसली में जगह नहीं होती, और अगर 9 महीने की बरामद की गई थी तो पहले आपने उसको पाल पोस कर बड़ा किया बाप की तरह और फिर आप उसके शौहर बन गए।
आ हा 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 हा। तो ये सुन्नत तो अ, बच्ची बच्चियों के साथ वाली सुन्नत तो ये हमारे रसूलुल्लाह ने भी फॉलो की है। अ, बल्कि अ, एक मौलवी का अ, बयान आया था, अमित साहब अगर आपने वो वीडियो डाउनलोड किया है तो ज़रा लेके आइएगा। ये <laughs> वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह जो है वो हज़रत आयशा को पिंकी कहते थे। मतलब ऐसा मैं कह रहा हूँ।
सर मैं मैं साहिल मैं साहिल आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस मौजू को रहने दें।
अच्छा चलिए,
मैं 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 क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी अटैच्ड है और मैं मेरे पाकिस्तान के अंदर जो रूट्स हैं उनको प्रॉब्लम हो जाएगा।
ओके
देखिए बात यह है, मैं मैं, मैं आपसे मैं आपसे ना इसकी थ्योरी के ऊपर बात करता हूँ।
चलिए ये हम दूसरे
अब पाकिस्तान में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक लॉ पास किया है कि 16 साल से कम उम्र लड़की की शादी जो है इलीगल है, और गवर्नमेंट ऑफ जी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ये भी कहती है कि कोई जो लॉ है Quran और सुन्नत के मुखालिफ नहीं बन सकता।
अच्छा, ये आया ये
इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने 16 साल से कम उम्र लड़की की शादी पर जो पाबंदी लगाई है वो एक सेकुलर लॉ के तहत लगाई है और ये लॉ खुद Quran और सुन्नत के खिलाफ है, क्योंकि सूरह तलाक के अंदर बाकायदा एक आयत है कि उन लड़कियों के लिए भी हैज़ की मुद्दत चार महीने द, उन लड़कियों के लिए भी इद्दत की मुद्दत चार महीने दस दिन होगी जिनको अभी हैज़ आना शुरू नहीं हुए।
खिलाफ है, खिलाफ, जिनको है अभी आया नहीं।
इसका मतलब ये है कि अभी जिन लड़कियों को हैज़ आना भी शुरू नहीं हुए उनकी भी शादी हो सकती है, उनकी भी तलाक हो सकती है और उनके लिए बाकायदा इनकी किताब में इद्दत की मुद्दत चार महीने दस दिन मुकर्रर की गई है।
जी जी
और आज भी जो मुसलमानों की अक्सरियत है वो अपनी कम उम्र बच्चियों की शादी जो है उधेड़ उम्र लोगों के साथ करना पसंद नहीं करते। इसका मतलब ये है कि their culture dominates over their religious mythology. और मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि आप तभी तक मुसलमान रह सकते हैं जब तक आपने Quran पढ़ा हो। जिस दिन आपने Quran समझ लिया, उस दिन आप मुसलमान नहीं रह सकते।
बहुत, बहुत, बहुत उम्दा आपने फरमाया कि जिसने Quran समझ लिया तो फिर सवाल ही नहीं उठता है कि आप मुसलमान हैं।
इम्पॉसिबल है ना, इम्पॉसिबल है। आप इनके आगे इनकी इनकी हिस्ट्री रख दें, तो वो कहेंगे तुमसे समझने में गलती हुई है। आप इनके आगे Quran का तर्जुमा रख दें, मुझे लगता है कि ये तर्जुमा ठीक नहीं है। आप इनके आगे हदीस रख दें, मुझे लगता है कि ये हदीस ज़ईफ़ है। उल्लू के पट्ठो, तुम्हारे पास अगर हर चीज़ का कोई ना कोई काउंटर आर्गुमेंट है, तो जिस जिन सोर्सेज़ को बुनियाद बनाकर तुम पूरी दुनिया को आग लगाने पर तुले हुए हो, जिन सोर्सेज़ को बुनियाद बनाकर तुम ह्यूमन सिविलाइजेशन की बेस्ट अचीवमेंट्स को सबोताज करने पर तुले हुए हो, उन्हीं सोर्सेज़ को जब हम तुम्हारे आगे रखते हैं, तो तुम उनसे मुकर जाते हो। तो बेसिकली मसला मसला ये है, मैं फिर साहिल यही कहता हूँ कि हमें मुसलमानों को हर कीमत पर इंगेज करना है और उसका स्टेप 1 ये है कि हम उनके जो उनके जो उनके जो जी स्पॉट्स हैं, उसको टच ना करें।
बिल्कुल।
जब हम उनके जी स्पॉट्स पर स्टिमुलेशन नहीं देंगे और बकिया ऑर्गन्स के ऊपर बाकायदा हम बाकायदा रीज़निंग करेंगे, लॉजिक से बात करेंगे, डिडक्शन से बात करेंगे, तो वो आपकी बात सुनेंगे। और आप यकीन करें साहिल, आप आप मैं आपकी मैं आपकी तारीफ़ करना चाहूँगा कि आप ना सिर्फ़ इंडिया के अंदर बल्कि पाकिस्तान में भी देखे जाते हैं और पूरी दुनिया के जो मुसलमान हैं, कुछ लोग आपको नफ़रत में देखते हैं, कुछ लोग आपको है ह मोहब्बत से देखते हैं और कुछ लोग आपको हैरत से देखते हैं कि यार ये कह क्या रहा है?
मतलब फोर प्ले से फोर प्ले से काम लिया जाए।
लेकिन जो हशर क्रिश्चियनिटी का प्रिंटिंग प्रेस ने किया था, वही हशर आजकल अ, islam का सोशल मीडिया कर रहा है, ठीक है? और इस तरह बाकायदा बहुत सारे मेरे जानने वाले हैं जो कि बाकायदा मौलवी हैं, जिनके पीछे लोग जुमा पढ़ते हैं और वो एथीस्ट हैं सर।
बिल्कुल, बिल्कुल, हम भी ऐसे कई लोगों को जानते हैं अ, बल्कि पाकिस्तान में से भी कई लोगों को हम जानते हैं जो बाकायदा मदरसों में आज भी पढ़ा रहे हैं, लेकिन वो एथियस्ट अ, बन चुके हैं। ये बात आपकी बिल्कुल सही है, बल्कि हमने
क्योंकि क्योंकि वो वो कहते हैं ना कि जो मंदिर के चूहे होते हैं, वो भगवान से नहीं डरते। तो ये जितने मौलवी होते हैं ना, ये सारे मंदिर के चूहे होते हैं।
हाँ।
इनको बहुत अच्छी वो डॉक्टर ताहिरुल कादरी को देख लें, वो ख्वाब में जब उसका दिल करता है हज़ूर को ले आता है कि जी हज़ूर मुझे कह रहे थे कि ताहिर मुझे पीआईए का टिकट ले दो, ताहिर मुझे मदीना वापस भिजवा दो। ओ मैंने आलम रोया के अंदर फलां-फलां बुज़ुर्ग से इतने साल तालीम हासिल की। एक तो इनका आलम रोया ही खत्म नहीं होता सर, ठीक है? ये जब चाहते और ये जब चाहते हैं किसी भी मुक़द्दस इस्लामी शख्सियत को अपने ख्वाब में देख लेते हैं।
हाँ।
मैं मैं आपको अगर अपने ख्वाब में देखूँगा तो मैं आपको नहीं पहचान सकता क्योंकि मैंने आज तक आपकी तस्वीर नहीं देखी है, ठीक है? मैं अगर ख्वाब में टॉम क्रूज़ को देखूँगा तो मैं पहचान लूँगा कि यार ये टॉम क्रूज़ है।
हाँ।
अच्छा, इन्होंने आज तक किसी मुक़द्दस इस्लामी शख्सियत की तस्वीर नहीं देखी है, लेकिन क्या ही बात है कि जब ये ख्वाब देखकर उठते हैं ना, आज रात मेरे ख्वाब च वो आए सी, ठीक वाह, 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 वाह! क्या बात है। तो बाकायदा एक लतीफ़ा भी है, एक बाकायदा ना महफ़िल चल रही थी शियों की, तो उसमें ना वो एक शिया जो ज़ाकिर खातून थी, वो कह रही थी, कल रात या हज़रत इमाम हुसैन मेरे ख्वाब च आए, तो सारी औरतें बड़ी इंप्रेस हो गईं। वो इमाम हुसैन किस तरह के थे?
वो कुछ क्लियर नज़र नहीं आए, मेरे पास से ना तेज़ी से गुज़र गए। तो एक औरत कहने लगी कि इमाम हुसैन ने घोड़ा बेच के मोटरसाइकिल ले ली है।
<laughs> नहीं, वो बुराक में गुज़रे होंगे वो <laughs> इस वजह से वो लाइट की स्पीड में थे।
सर ये यही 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 बात है कि ज आप ये अब उम्मत मुस्लिमा का इस बात पर इत्तेफ़ाक नहीं है कि जो मेराज का सफ़र था वो जिस्मानी था या रूहानी था। मैंने मौलाना मुबारक अज़हर से ये पूछा कि ये अ, मेराज का सफ़र जिस्मानी था या रूहानी था?
हुँ।
तो कहने लगे जिस्मानी था। तो वो सफ़र उम्मे हानी के घर से शुरू हुआ था। तो मैंने पूछा लेकिन वो बाज़ उलमा तो कहते हैं कि वो रूहानी था, तो कहने लगे ये हमारा आपस का मामला है।
अच्छा, वो हम हम निपट लेंगे।
जी, हम लिपट लेंगे आपस में।
हम हम उसको कर देंगे।
यानी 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 इनका आपस में एक इस्लामिक अ, टेक्स्ट के तर्जुमे के ऊपर इत्तेफ़ाक नहीं है, इनका एक इस्लामिक हिस्ट्री के ऊपर इत्तेफ़ाक नहीं है और ये लोगों को दावत देते हैं कि आप आकर हमारा अ, रिलिजन कबूल करें। बाकायदा पाकिस्तान में जो तबलीगी जमात है, दोपहर के 3 बजे लोगों के घरों की बेलें देकर कहती है कि भाई नीचे आएँ और हमारे साथ मस्जिद चलें। ऐसे इन्होंने लोगों की ज़िंदगियों को अज़ाब किया हुआ है, उनको बाकायदा उनसे छोटी-छोटी जो खुशियाँ छीननी है, बाकायदा इन्होंने बाकायदा लेजिस्लेशंस करवा दी हैं कि आपको स्कूलों, कॉलेजों के अंदर रिलिजियस टेक्स्ट बुक्स पढ़नी पड़ेंगी और बहुत सारे जो गैर मुस्लिम बच्चे हैं, जिनको पढ़ाने के लिए उनके सब्जेक्ट टीचर नहीं होता है, उनको भी मजबूरन इस्लामियात पढ़नी पड़ती है।
हुँ।
और अगर मैं चैलेंज करके कहता हूँ कि अगर ये अपने ही मुसलमान बच्चों को पूरा Quran पूरा Quran तर्जुमे के साथ पढ़ा दें और पूरी इस्लामी तारीख बिला कमो-कास्त उनके आगे बयान कर दें, तो मुझे लगता है कि ये एथीज़्म की बहुत बड़ी खिदमत होगी।
क्या बात है! बहुत ज़बरदस्त आपने हाँ।
क्योंकि क्योंकि ये लोग सिलेक्टिव सिलेक्टिव देते हैं ना, चेरी पिकिंग देते हैं, यहाँ से थोड़ी-सी ले ली, यहाँ से थोड़ी-सी ले ली, यहाँ से थोड़ी-सी ले ली, ठीक है?
हाँ, हाँ, हाँ।
तो लेकिन ये ये कभी भी ये नहीं चाहे आप आज इनको कहें, आप इनको साहिल आज जाकर कहें कि अपने बच्चों को आपको चाहते हैं ना कि आपके बच्चों को स्कूलों के अंदर इस्लामिक education मिले, जी हम देते हैं। आप इनको कहें कि हिजरा अस्वद को जनवरी 930 में अबू ताहिर करामती उठाकर कहाँ ले गया था और उसने उसका पिस अगले 22 साल तक क्या हशर किया, बताएँ।
क्या बात! बिल्कुल।
जिसको जाकर ये चुमिया करते हैं, उसको अबू ताहिर करामती ने 22 साल तक अपने लैट्रीन की ज़ीनत बनाई रखा था और फ़ातिमी खिलाफत की इंटरवेंशन के ऊपर टूटी हुई हालत में इनका जन्नत का पत्थर जाकर वापस किया था, जिसको जाकर ये चुमिया करते हैं।
और आप सोचिए इस पे बाकायदा हमने 2 एपिसोड किए थे यही मसले पे। आप सोचिए कि अ, जब अल्लाह अ, मक्का की हिफ़ाज़त के लिए, काबे की हिफ़ाज़त के लिए बाकायदा Quran में एक सूरा अ, नाज़िल फ़रमाता है, सूरह फ़ील से, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील। अ, क्या आपने नहीं देखा कि हमने हाथी वाली कौम के साथ क्या हाल किया? वहाँ पे उस वक़्त काबे में बुत रखे हुए हैं। उस वक़्त तो अल्लाह उसको बचाने के लिए अबाबील भेज रहा है।
और जब अबू ताहिर करामती जो है वो आ रहा है, उसने खून का नंगा नाच किया उधर, हाजियों को कत्ल किया, ज़मज़म के कुएं में लाशें मर गई।
लाशें गिराई उसने।
तब तो अल्लाह नहीं भेजा किसी को।
सर 683 ईस्वी में, ये तो बहुत बाद की बात है 930 ईस्वी की, 683 ईस्वी में ज़ुबैर बिन अवाम ने जो खाना काबा का डिफेंस कर रहे थे उसके ऊपर बाकायदा जो खाना काबा तब भी तबाह हुआ था जब बाकायदा ज़ुबैर बिन अवाम के ऊपर लश्करकशी की गई थी 683 ईस्वी में उमवी खलीफा की जानिब से, ताकि उनको, जिसको आप फर्स्ट सिविल वॉर या सॉरी सेकंड फितना कहते हैं आप उसको, 683 ईस्वी में भी खाना काबा डिस्ट्रॉय हुआ था।
नहीं भेजा अल्लाह।
और ये बाकायदा तौर पर जिस सब्ज गुंबद के साथ अपनी इस्लामिक एफिलिएशन का इजहार करते हैं, इन बेचारों को यही नहीं पता साहिल कि वो जो सब्ज गुंबद है वो 1840 में ऑटोमन्स, सॉरी 1839 में ऑटोमन्स ने उसको सब्ज किया था, उससे पहले वो ब्लू हुआ करता था। और और इसकी मजे की बात यह है कि जब ये Quran में कहते हैं अलम तारा कैफा, क्या तुमने नहीं देखा?
हम्म।
ओ भाई मैंने नहीं देखा, मैंने नहीं देखा क्योंकि मैं तो था ही नहीं। ये पता नहीं किसको पूछ रहे हैं कि क्या तुमने नहीं देखा। ओ भाई मैंने नहीं देखा। ये फिर ये कहते हैं कि झूठ बोलना बुरी बात है और कहो कि खुदा एक है और मोहम्मद उसके रसूल है। भाई अगर झूठ बोलना बुरी बात है, झूठी गवाही देना बुरी बात है, तो मैंने तो खुदा को गिना ही नहीं है, मेरे सामने तो कोई नबूवत नाजिल ही नहीं है, तो मैं किस बात की गवाही दे दूं?
आप इसी से रिलेटेड जो अ, एक चालाकी करने की कोशिश करते हैं और इस पे भी बाकायदा हमने 2 एपिसोड किए थे, स्ट्रीम किए थे, वो सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 की आयत नंबर 30 जिसको अ, बिग बैंग थियरी बताकर पेश किया जाता है कि देखो 1400 साल पहले ही हमारे रसूल ने जो है वो अ, इस चीज़ को बता दिया था, तभी तो कोई साइंटिस्ट भी नहीं था, किसी को पता ही नहीं था, हालांकि उसकी पूरी पोल खोल की है हमने उस पे। लेकिन जैसे कि आपने अभी कहा कि क्या तुमने नहीं देखा, तो उसी तरीके से वो आयत भी आती है कि अ, कौन सी आयत, अवलम यरल्लज़ीना कफरू अन्नस समावाति वल अर्द कानता रतकन फफतकनाहुमा, क्या काफिरों ने नहीं देखा कि जमीन और आसमान ये जुड़े हुए थे, हमने इसको जुदा जुदा कर दिया। तो भाई कौन से काफिरों ने बिग बैंग देख लिया भाई? कौन से काफिर देख रहे थे ये बिग बैंग जो अल्लाह सवाल कर रहा है कि काफिरों ने नहीं देखा, किसको मालूम था? और अगर आप उस अ, दौर में भी इस आयत को लेके जाए 1400 साल पहले, तो 1400 साल पहले काफिरों को कहाँ मालूम था ये बिग बैंग कि इस तरीके से जो है वो अ, दुनिया या यूनिवर्स वजूद में आई। ये किस तरीके की बोंगी है कि क्या काफिरों ने नहीं देखा?
सर मैं आज आपके चैनल के तवस्सुत से उन तमाम इंसानों को जो कि इस वक्त जवान हो रहे हैं 16-17 साल की उम्र में, अव्वल तो उनके पास गूगल है, लेकिन अगर किसी ने लिस्ट बनानी हो ना कि इंसानों में मज़े के काम क्या हैं, जिनको काम करके मज़ा आता है, तो आप islam की जो ममनुआ लिस्ट है वो पकड़ लें।
islam में जितने ममनुआ काम है वो सारे के सारे मज़े के काम हैं, ठीक है?
हम्म।
तो बेसिकली आप उनमें से एक मज़े का काम ये भी है कि आप इनके कुरानिक टेक्स्ट को बाकायदा उसको रियलिटी चेक दे। जिस तरह आपने बताया कि काफिरों ने कब बिग बैंग देखी थी, उसी तरह जो इनकी पहली वही बताई जाती है, इकरा बिस्मी रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसानु मिन अलक, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया, जिसने तुझे जमे हुए खून के लोथड़े से पैदा किया। इनको यही नहीं पता था कि जमा हुआ खून का लोथड़ा एबॉर्शन के वक्त पैदा होता है। इंसान की पैदाइश जायगोट से होती है, जो कि मर्द का स्पर्म और औरत का एग होता है, और उसके मिलने से जो जायगोट बनता है उससे बच्चे की डेवलपमेंट होती है। तो बेसिकली इनको यही नहीं, 1400 साल पहले जी Quran में लिखा है, इनको यही नहीं पता कि 1400 साल से पहले अरस्तु गुजर चुका है, अफलातून गुजर चुका है, हाइपेशिया गुजर चुकी है, सोक्रेटिस गुजर चुका है, आपके पास अर्शबीदस गुजर चुका है, आपके पास पूरी बेबीलोनियन जो साइंटिस्ट हैं वो गुजर चुके हैं, आपके पास सुमेरियन साइंटिस्ट गुजर चुके हैं, आपके पास एहराम मिस्र तामीर हो चुके हैं। तो इनकी जो मुसलमानों की जो बाकायदा तारीख है वो ही 1400 साल से शुरू होती है, उससे पहले की तारीख भी मुसलमानों को नहीं पढ़ाई जाती शायद।
बहुत ज़बरदस्त। अच्छा, एक सवाल जो मुझसे छूट गया था, जो आपने ये बात कही थी कि ये जो अरबी लैंग्वेज है ये 2500 साल पहले आ,
जी हाँ, खुद अरब एकेडमी के अपने स्टैट्स हैं ये।
तो ये कहाँ से, हाँ ये ये रेफरेंस अगर लोगों को बता दे ताकि लोग।
जी हाँ, आप अरब एकेडमी की जो कि अ, अरबिक लैंग्वेज की तहकीक के ऊपर काम करती है, उसके अपने स्टैटिस्टिक्स हैं कि अरबी अपनी करंट शक्ल में अ, जो है वो ढाई हज़ार साल से पुरानी ज़बान नहीं है। और ये जो कहते हैं कि अरबी ज़बान जो है फ़साहत व बलागत की ज़बान है, आप आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले के जितने अरब शोरा हैं, आप उनका कलाम उठाकर देख लें तो आपको पता चलेगा कि ये कलाम आपने कहीं ना कहीं पढ़ा है और वो कलाम जो है वो आपने मौलवी की ज़बान से सुना है। मैंने इस इससे पहले जो क्लेयर टिस्डल की किताब थी the original sources of Quran, बाकायदा मैंने उसमें एक कदीम अरब शायर की बेटी का जिक्र किया था जिसका कलाम जो है काबे के अंदर लटक रहा होता था, जिसमें बाकायदा तौर पर उस बेटी ने फातिमा को कहा था कि तुम लोगों ने बड़ा जुल्म किया, तुम लोगों ने मेरे बाप के कलाम को खुदा का कलाम बना दिया।
हम्म।
तो ये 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 सिचुएशन है साहिल, ये सिचुएशन है। और मुझे मुझे ये लगता है कि जितनी तेज़ी से उम्मत मुस्लिमा के अंदर एथीस्ट्स पैदा हो रहे हैं, हमें उन एथीस्ट्स को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करना होगा ताकि जो आइडियोलॉजिकल चेंज है ना, अब वो आ सके from within the Islam. To change the system you have to target within the system, और आपको आप वही काम बहुत सक्सेसफुली कर रहे हैं साहिल।
Thank you so much AWAIS IQBAL भाई। आ, कुछ तो मैं बोलने जा रहा था मेरे जहन से। हाँ, मैं ये बोलने जा रहा था लोगों को कि आप में से जिन लोगों ने अभी तक अवैस भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, प्लीज़ आप देखिए कि क्या ज़बरदस्त फ्लो में, लय में अवैस भाई बातें बता रहे हैं और इतने इतना ज़्यादा इनको नॉलेज है हिस्ट्री का, islam का, इतने ज़बरदस्त यानी मस्के की तरह इनके मुंह से जो है वो लफ्ज़ों की अदायगी हो रही है। तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि इन्हें जो है वो सपोर्ट करे, इनके चैनल को सब्सक्राइब कर ले जिन्होंने अभी तक नहीं किया है कर ले। 7800 कुछ सब्सक्राइबर अभी हुए हैं। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि फटाफट 4200 लोग तकरीबन हमें देख रहे हैं अभी। सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि फौरी तौर पे जिन्होंने अभी तक नहीं किया है सब्सक्राइब कर ले, अपने दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर करे। अवैस साहब, अ, मुझे पहले आपके बारे में बिल्कुल पता नहीं था। अ, लोगों ने कहा कि अवैस भाई को बुलाओ, अवैस भाई को बुलाओ, अवैस भाई को बुलाओ, तो एक दो वीडियो जो है नज़र से गुजरी जिसमें आप नज़र आए। तो एक शायद आपके का डिबेट जो है वो वजड़ी साहब के साथ भी अभी रिसेंटली हुआ था, कुछ मैंने देखी नहीं
जी हाँ। दो तीन हफ्ते पहले हुआ था।
जी, तो कुछ समरी दे सकते हैं क्या हुआ था और कैसा रहा वो?
वेल यासिर नदीम वाजदी साहब जो हैं वो बाकायदा मैं उनको एक सीरियस मजहबी आलिम समझ रहा था जो उनका गेटअप था, और वाजदी साहब जो हैं उनके सामने उनके मदरसे के स्टूडेंट्स बैठे हुए थे और वो मेरी कोई बात पूरी नहीं होने देते थे, मेरा कोई आर्ग्यूमेंट पूरा नहीं होने देते थे, बीच बीच में से बात को उचक लेते थे और उन बातों को बुनियाद बनाकर बाकायदा उन्होंने मीम्स वायरल की। अब मैंने मैंने जब उन्हें ये कहा कि अगर तमाम तर जो इंसान हैं वो एक खुदा की पैदाइश हैं, तो फिर क्या कहते हैं इंसानों के अंदर जो डाइवर्सिटी है वो क्यों है? तो उन्होंने आगे सैमसंग के दो मॉडल्स का नाम दिया, मुझे उन सैमसंग के मॉडल्स का नाम नहीं पता था। हालांकि एक मॉडल के अंदर यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, होमोसेपियंस के अंदर यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, होमो इरेक्टस के अंदर यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, नींडरथल्स के अंदर यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए। तो इसको बुनियाद बनाकर जब मैंने ये कहा कि वो मॉडल्स वो क्या होता है, तो उन्होंने उसके ऊपर मीम्स बनानी शुरू कर दी। तो बाकायदा बात यह है कि वाजिदी साहब को बहुत अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि वो मजहबी खुदा का डिफेंस नहीं कर सकते हैं, और बाकायदा उन्होंने मेरे ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ लाद दिया कि जनाब आप साबित करें कि खुदा एग्जिस्ट नहीं करता है। हालांकि ये दावा
ये कितनी बड़ी बेवकूफी है।
ये दावा जो है अहले मजहब का है कि खुदा एग्जिस्ट करता है, तो जो बंदा दावा करता है वो साबित करता है कि मेरा दावा दुरुस्त है, ना कि वो बंदा जो कि उस दावे को चैलेंज करता है। यानी ऐसा ही है कि मैं शबाना से कहूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूं और शबाना कहे कि तुम साबित करो कि तुम मुझसे प्यार करते हो, लेकिन मैं शबाना को कहूं लेकिन तुम साबित करो कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूं।
<laughs>
ये this this is height of stupidity. आप आप इनसे कभी भी इस्लामिक रेम के अंदर आकर इस्लामिक अपने आप को वो शेखुल हदीस कहते थे वाजदी साहब, और वो हदीसों का इनकार कर रहे थे। मैंने उनसे पूछा कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को कहाँ बनाया? पता नहीं। मैंने उनसे पूछा कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को कब बनाया? पता नहीं। मैंने उनसे पूछा कि अल्लाह ताला और हज़रत आदम की किस ज़बान में गुफ्तगू हुई? पता नहीं। अच्छा, उस पता नहीं को वो इतने फ़ख्र से बता रहे थे और मैं इतनी तरस भरी नज़रों से उनको देख रहा था कि ये शख्स और इसके जो पैरोकार हैं वो किस तरह से बाकायदा इसके साथ अपने अपने आप को रिलेट कर सकते हैं कि हम एक पढ़े लिखे शख्स का इत्तबा कर रहे हैं।
हाँ।
फिर वो कहने लगे कि जनाब ये बातें हमें पता होना ज़रूरी नहीं है, हमारे काम की जितनी बातें थी वो सारी Quran में है। ये बिल्कुल वैसी ही बात है कि हज़रत उमर को जो कि खलीफा दोम थे, आ, उनको हज़रत साद बिन अबी वक्कास ने ईरान से ख़त लिखा कि जनाब ईरान पर लश्करकशी के दौरान हमें बहुत सारी किताबें मिली हैं, तो इन किताबों का क्या करना है? तो इस पर रिवायत है कि हज़रत उमर ने यह जवाब दिया कि हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है वो Quran में है और जो Quran में नहीं है हमें उस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तो बाकायदा वाजदी साहब ने ये कहा कि अच्छाई और बुराई का शऊर होने के लिए हमें जितने मामलात थे Quran में पता चल गए और इस तरह की बातें हमें बताई नहीं गई। असल में इस तरह की बातें इनको इसलिए नहीं बताई गई क्योंकि जिन लोगों ने इनको ये बातें बताई हैं उनको खुद भी नहीं पता थी और उनको खुद भी अंदाज़ा उनको खुद भी अंदाज़ा नहीं था कि आगे चलकर इनके रिलीजन के ऊपर इस तरह से क्रॉस क्वेश्चनिंग होगी। और इब्ने खलदून ने ये कहा था साहिल के हर रिलीजन का जो जहर है ना 1666 साल के बाद ख़त्म होता है। 1666 इयर्स के बाद हर रिलीजन जो होता है वो एक कल्चर के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और उसके अंदर जो उसका मिलिट्री एलिमेंट है वो ख़त्म हो जाता है। अब जो सिखिज्म के अंदर वो नहीं रहा, हालांकि सिखिज्म इतना पुराना मज़हब नहीं है और मुझे नहीं पता कि इब्ने खलदून की इस कैलकुलेशन का जो कि उन्होंने मुकदमे के अंदर किया उसकी बुनियाद क्या है, लेकिन अगर हम इसको इम्प्लाई करें जूडाइज्म के ऊपर तो उनकी बात ठीक है कि जूडाइज्म जो है तीन हज़ार साल पुराना मज़हब है। अगर हम इसको इम्प्लाई करें क्रिश्चियंस के ऊपर तो उस पर भी ये बात ठीक है कि अब पोप ने गे मैरिज की भी इजाज़त दे दी है। और islam को अगर ज़िंदा रहना है तो islam को ये दावा तर्क करना होगा कि वो एब्सोल्यूट डिवाइन रियलिटी है। बल्कि मुसलमानों को मेरा ये मशवरा है कि अगर उन्होंने अपने दीन को ज़िंदा रखना है तो वो किसी भी मजहबी आलिम पर साहिल से या मुझसे DEBATE करने से गुरेज करें, क्योंकि अगर तो वो हमसे DEBATE करेंगे तो उनकी अपनी धोती जो है ऊपर उठ जाएगी।
आ हा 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 मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि इस कैलकुलेट
मैं इनकी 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 खैर ख्वाही में मशवरा दे रहा हूँ कि भाई अगर तुमने अपने islam की बची खुची इज्जत रखनी है ना तो बराए मेहरबानी Quran के ऊपर, हदीस के ऊपर, इस्लामी तारीख के ऊपर AWAIS IQBAL और साहिल जैसे काफरों से गुफ्तगू करने से गुरेज करो, क्योंकि उनसे गुफ्तगू के दौरान फिर जो जो नुकात सामने आएंगे ना, वो आपको याद है ना वो जो वकील ने पूछा तुम इस गवाह को जानती हो, हाँ मैं इसको भी जानती हूँ, इसका उससे चक्कर था, तुम इस जज को जानते हो, तो जज ने बुलाकर वकील से कहा कि अगर तूने एक पूछा ना ऐसे कि तू जज को जानती है तो मैं तेरा हशर कर दूंगा। तो बेसिकली ये मुसलमानों के हक में मैं मशवरा दे रहा हूं कि प्लीज एक्स मुस्लिम्स के साथ, एथीस्ट्स के साथ DEBATE करना बंद कर दें उनको बहुत अच्छी तरह पता है कि आपके रिलिजन की रियलिटी क्या है। और अगर आप आप मुबारक अज़हर साहब की परफॉर्मेंस देख लें, आप कैसर अहमद राजा साहब की परफॉर्मेंस देख लें, आप यासिर नदीम बाजवी वाजदी साहब की मेरे साथ डिबेट्स में परफॉर्मेंस देख लें, वो एक दो मीम्स को हटाकर जो गुफ्तगू का जिस्ट है ना, उसको इग्नोर करते हैं, वो अपनी अहादीस को इग्नोर करते हैं, वो कुरानिक इंटरप्रिटेशन के ऊपर से बिदक जाते हैं। तो इसीलिए वो islam एक कल्चरल एंटिटी के तौर पर सरवाइव कर सकता है, एक एब्सोल्यूट डिवाइन रियलिटी के तौर पर islam कभी सरवाइव नहीं कर सकता, जो कि वो है ही नहीं।
बिल्कुल, बिल्कुल आपने सही फरमाया। मैं इस पॉइंट पे अ, एम्फसाइज़ कर रहा था कि जो आपने कैलकुलेशन बताया इब्ने खुल्दून के ताल्लुक से 1600 साल का, तो तो 1666 तो उस हिसाब से अभी islam के भी कुछ तकरीबन 200 साल बचे हैं और वो वो जो ग्राफ नीचे आता हुआ हम देख रहे हैं, अपोस्टेसी रेट जिस कदर बढ़ रही है, तो उनका कैलकुलेशन मेरे ख़्याल से एकदम सही है और ये 100-150 साल में बिल्कुल खत्म हो
जी, 66। जी हाँ, जी हाँ, दो दो 300 साल बचे। आपको पता है आपको पता है islam फैलने का सबसे बड़ा तरीका क्या है?
जी, क्या क्या कहा आपने?
islam फैलने का सबसे बड़ा तरीका क्या है?
जी, बताइए आप।
सेक्सुअल इंटरकोर्स।
ओह हो, हो, हो!
क्योंकि ये सेक्सुअल इंटरकोर्स एग्ज़ैक्टली ये बहुत ही सेक्सी रिलिजन है और ये बाकायदा इतने बच्चे पैदा करते हैं और इतने बेवकूफ़ बच्चे पैदा करते हैं और उनको बाकायदा कहते हैं कि अगर एक 7 साल का बच्चा नमाज़ ना पढ़े तो उसको मार कर नमाज़ पढ़ाओ।
फ़ास्टेस्ट ब्रीडिंग रिलिजन है।
मैंने islam के अलावा कोई ऐसा मज़हब नहीं देखा जो एक 7 साल के बच्चे के ऊपर तशद्दुद की इजाज़त देता हो।
7 साल नहीं अ, 7 साल में आपने उसको अ, तंबीह करना है, डाँटना है और 10 साल में उसको फिर आप मार सकते हैं।
अच्छा सर, मुझे 7 बताया गया था, चलें इन्होंने अ, वैसे 10 साल के बच्चे को भी मारना कि इबादत करो मेरे रब की।
गलत है।
आप अगर वालिद हों और आप कहें अपने बच्चे को कि 5 दफ़ा जब तक तुम मुझे झुक कर I love you नहीं कहोगे तब तक तो मैं तुम्हें चॉकलेट नहीं दूँगा।
हाँ।
कसम से कैसे बाप हैं आप, ठीक है?
वाह!
और अगर मैं अगर मेरा बच्चा मुझ पर फायर भी कर दे ना, मुझे गोली भी मार दे और पुलिस आ जाए, तो मैं पुलिस के सामने ना बहाना बनूँगा कि यार वो मेरे बच्चे का दिमाग ख़राब हो गया था, ये साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब था, तो प्लीज़ आप इसको छोड़ दें। वो मेरा बच्चा है, ठीक है? और इनका अल्लाह ताला इनका इतना मुनकिम मिज़ाज है कि वो बाकायदा एक घूँट पीने पर, एक गोश्त का टुकड़ा खाने पर आपको इटर्नल हेल में जलाने के लिए तैयार बैठा है और बड़ा रहीम, वो गफ़ूर रहीम भी है वो।
क्या बात है। बल्कि अ, अवैस साहब इस पे बाकायदा मैंने एक स्ट्रीम की थी, 2 एपिसोड किए थे। मोस्टली मैं हर एक टॉपिक पे 2 एपिसोड करता हूँ। अ, मैंने एक स्ट्रीम की थी कि भाई नमाज़ पढ़ने या ना पढ़ने से अल्लाह को क्या फ़र्क पड़ता है? क्या फ़र्क पड़ता है? मतलब उसकी खुदाई में जो है वो कुछ बढ़ोतरी हो जाएगी पढ़ने से या नहीं पढ़ने से वो
वो बाकायदा उनको रजिस्टर पे लिखता भी है, यहाँ उसने दाएँ-बाएँ कंधे पे नहीं, वो खुद शाहरग के करीब है और खुद उसने कंधों पे फरिश्ते बिठाए हुए हैं।
हाँ।
उनसे पूछता है किन्नियाँ पढ़ियाँ ने?
हाँ, तो अब मोमिनों का उसमें जो है आपको मालूम है जलेबी मास्टर होते हैं। नहीं बोले हम अपने लिए पढ़ते, शौक से पढ़ते। तो भाई शौक से पढ़ते तो नहीं पढ़ने पे सज़ा क्यों रखा है फिर?
वाह, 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 वाह! छा गए हैं। What a point sir, what a point, what a point.
नहीं पढ़ने पे सज़ा क्यों?
सही बात है।
अगर शौक से पढ़ना है और आप शौक से पढ़ रहे हैं, तो बिल्कुल उसमें कोई बुराई नहीं है कि अल्लाह कह रहा है ठीक है मेरी अरे भाई ये ऐसा खुदा है, मुझे नहीं लगता दुनिया के जितनी भी आइडियोलॉजीज़ है, उनके खुदा तारीफ़ों के इतने भूखे होंगे जितना कि हमारे ये अल्लाह ताला है।
हुँ, सही बात है, सही बात है।
इतना तारीफ़ों का भूखा, माफ़ी मँगवाने का इतना भूखा, बल्कि अ, हदीस में आता है अल्लाह के रसूल कहते हैं कि अगर आप लोग गुनाह नहीं करोगे आप लोग गुनाह नहीं करोगे क्योंकि आप जब गुनाह करते हो और जब उसकी तौबा करते हो तो अल्लाह खुश हो जाता है।
सही बात।
अल्लाह को पसंद आता है आपका तौबा करना, अल्लाह से गिड़गिड़ाना। अगर आप गुनाह ही नहीं करोगे तो अल्लाह आपको डिस्ट्रॉय करके दूसरी एक कौम लेके आएगा, जो गुनाह करेगी और उसके बाद अल्लाह से माफ़ी माँगेगी। तो कैसा खुदा है भाई? तारीफ़ करवाने का भूखा, माफ़ी मँगवाने का भूखा।
जी हाँ, जी हाँ, Will Durant pleasures of Will Durant pleasures of philosophy में लिखते हैं कि since flesh is weak and law is complex, sin is inevitable. Religion बनाने वालों को बहुत अच्छी तरह पता था कि खुद रिलिजन के जितने ममनुआत हैं उन पर खुद फाउंडर्स ऑफ रिलिजन भी अमल नहीं कर सकते, और 40 साल तक नमाज ना पढ़ना सुन्नत नबी भी है और दावा नबूवत करना भी सुन्नत है। तो बेसिकली रिलीजन्स आप पर इतनी पाबंदियां आयद करता है कि आपको उसको पता है कि आप उन पाबंदियों से डेविएट करोगे और वो आपके अंदर एक सेंस ऑफ गिल्ट इनकलकेट करता है और कहता है कोई बात नहीं, हम हैं ना माफ करने के लिए। ओह वाह जी वाह, क्या बात है। यानी इन्होंने ऐसा ऐसा एक सिस्टम डिवाइस करके आपको दिया है जिससे आप बाकायदा एक मेंटल सब्जुगेशन का शिकार हो जाते हैं।
सच्चे दिल से तौबा करिए।
वॉल्टायर कहा करता था कि I want my wife and cook to believe in God so that my wife do not sleep around and my cook do not poison my food and a single God spares a thousand policeman. So basically इन्होंने गॉड को एक स्काई डैडी के तौर पर इंट्रोड्यूस करवाया हुआ है। और अगर आपको देखिए, अगर आप और मैं किसी गरीब की मदद करते हैं तो हम इसलिए मदद करते हैं कि वो गरीब है, वो नीडी है। लेकिन ये जो मुसलमान है ना, ये गरीब की इसलिए मदद करते हैं कि इनको सवाब मिलेगा, इनको इनको अजर मिलेगा, ठीक है।
हाँ, लालच।
इसका मतलब ये कि मैं और आप इनसे ज्यादा बेहतर इंसान हैं। बिल गेट्स जो किसी खुदा को नहीं मानता, वो पूरी दुनिया से मलेरिया इरेडिकेशन के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर स्पेंड कर रहा है बगैर किसी सवाब के लालच के। और ये अगर गरीबों में गोश्त तकसीम करते हैं सवाब के लालच के, तो बड़ा आदमी कौन हुआ?
क्या बात!
बिल गेट्स है ये?
हाँ, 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 हाँ। क्या पॉइंट है साहब, AWAIS साहब, क्या पॉइंट दिया है, ज़बरदस्त।
तो तो the the thing is कि if you if you need religion to be a good man, then you are not a good man. और ये अक्सर ये कहते हैं कि अगर अगर मजहब नहीं होगा तो क्या आप अपनी माँ बहन के साथ सेक्स करेंगे? यानी इनको सिर्फ मजहब ने रोका हुआ है माँ बहन के साथ सेक्स करने से।
भाई ऐसे लोग जो मेरे पास आते हैं ना, मैं तो एक ही सवाल उनको करता हूँ।
मैं उनसे ये कहता हूँ कि ये बता दो कि टट्टी इस वजह से नहीं खाते हो क्योंकि अल्लाह ने मना की है, या इस वजह से नहीं खाते हो क्योंकि ये गंदी चीज़ है।
सही बात है सर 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 मैं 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 इनकी अकल के ऊपर हैरान होता हूँ कसम से, मैं इनकी अकल के ऊपर हैरान होता हूँ लेकिन एटलीस्ट उम्मीद आपको पता है मैं अक्सर ये बात दोहराता होता हूँ कि मुझे लाहौर ग्रामर स्कूल की ना एक 14 साल की ओ लेवल्स की बच्ची ने फेसबुक पे मैसेज किया।
<laughs>
आजकल वैसे मेरा फेसबुक और ट्विटर जो है वो एथीस्ट का कन्फेशन चैम्बर बना हुआ है। उसमें कहने लगी वो अवैस भाई आप बिल्कुल ठीक कहते हैं, अल्लाह ताला दुआ के नतीजे में ना किसी का कैंसर एड्स ठीक कर देता है लेकिन किसी की कटी हुई टांग नहीं उगाता। और ये मौलवी जो है इसको भी अपने खुदा की लिमिटेशन का पता है, वो भी नहीं कहता है अल्लाह ताला इसकी कटी हुई टांग उगा दे, उसको भी पता है कि इसका अल्लाह ताला इनकी कटी हुई टांग नहीं उगा सकता, और जो अल्लाह ताला इनकी कटी हुई टांग नहीं उगा सकता उससे ये उम्मीद लगाकर बैठे हुए हैं कि वो इन्हें मरने के बाद जिंदा करेगा। हज़रत इब्राहीम को Quran में एक परिंदे की लाइफ आफ्टर डेथ की प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ी लाइफ आफ्टर डेथ पर बिलीव करने के लिए। और फिर हम तो बकौल इनके हज़रत इब्राहीम से बहुत छोटे लोग हैं ना, हमें तो दो चार परिंदे जिंदा करके दिखाओ।
बल्कि जो सबसे पहली मेरी स्ट्रीम थी, जब मैंने लाइव स्ट्रीम स्टार्ट किया था, तकरीबन ढाई साल पुरानी बात है। मेरे ख्याल से अभी जो हमारे viewers हैं वही एग्जैक्ट बता सकते हैं, मुझे डेट याद नहीं रहती। 3 साल पहले शायद मैंने चैनल ओपन किया था, ढाई साल एग्जैक्टली जो पहली स्ट्रीम थी, उसी में मैंने साबित किया था कि हज़रत इब्राहिम जो है वो मुशरिक थे। थोड़े देर के लिए बने लेकिन मुशरिक बने। उन्होंने क्या किया? सूरज को अ अ, चाँद को देखा कि ये मेरा खुदा है। जब उन्होंने चाँद को देख के उसको खुदा माना, तो उ उन्होंने शिर्क किया।
अच्छा, मैं मैं चूँकि दो किताबें लिख चुका हूँ और मेरी क्रोनोलॉजिकल हिस्ट्री के ऊपर थोड़ी सी नज़र है साहिल, मेरी एक ऑनेस्ट हम्बल ओपिनियन ये है कि हज़रत इब्राहीम, हज़रत आदम, हज़रत नूह और हज़रत मूसा, इन हस्तियों की माइथोलॉजिकल एग्जिस्टेंस ज़रूर है, लेकिन इनका हमारे पास कोई कंक्लूसिव हिस्टोरिकल मौजूदगी का सबूत नहीं है।
बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़ तो ये ऑलरेडी आपने लिखी हुई है किताब?
तो जी, जी, मैंने एक दो किताबें लिखी हैं, द एरो ऑफ टाइम जिसमें मैंने पिछले 5000 साल की ह्यूमन हिस्ट्री को मैंने ईयर बाय ईयर रिलेट किया है, और दे वर हियर जिसमें मैंने पिछले साढ़े चार हज़ार सालों के जो 1800 अहम तरीन शख्सियात हैं उनकी शॉर्ट बायोग्राफीज़ को कलेक्ट किया है। और अभी मैं एक तीसरी किताब पे काम कर रहा हूँ जिसका नाम है the book of the books, 1000 books of last 4627 years, क्योंकि हम इस एक ज़िंदगी में शेक्सपियर को नहीं पढ़ सकते, इब्न रुश्द को नहीं पढ़ सकते, फाराबी को नहीं पढ़ सकते, अर्शमीदस को नहीं पढ़ सकते, बुल्ले शाह को नहीं पढ़ सकते, लेकिन कम अज़ कम चख तो सकते हैं ना। तो मैंने 1000 किताबों का एक्सट्रैक्ट एक किताब में शामिल करने की कोशिश कर रहा हूँ।
क्या बात क्या बात! अच्छा अगर किसी को ये किताब <coughs> <coughs> खरीदनी है या डाउनलोड करनी है तो क्या ऑप्शन है?
हाँ, मैं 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 उसके लिए वो मैंने कूबे के ऊपर अपलोड की हुई है, वो मैं उसकी जो डिटेल्स हैं, वो मैं अपनी यूट्यूब की कम्युनिटी पेज के ऊपर जल्द अपलोड कर दूँगा।
बहुत ज़बरदस्त यार, मतलब आप सोचो किताब लिखना ये आ, किसी भी टॉम डिक हैरी के बस म-, मतलब उसके लायक का ही काम नहीं है कि वो किताब लिखे। अगर अवैस साहब ने किताबें ऑलरेडी लिखी हुई, वो भी हिस्ट्री के ऊपर, और, और एक किताब वो लिखने वाले, तो आपको खुद अंदाजा लग जाना चाहिए कि कितना नॉलेज वाले हैं।
अरे मैं मैं आज इनको आज आज मैं आपके व्यूअर्स को एग्ज़ैक्ट डेट भी बता सकता हूँ अ, जिस दिन अ, बकौल इनके ग़ार हिरा वाला वाक़या पेश आया था। That was 26th February 609।
क्या बात है भाई, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात
ठीक है? तो ये ये एग्ज़ैक्टली क्या कहते हैं इन इनकी डेट है और आप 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 इन आप इनसे इस्लामिक हिस्ट्री पर बात करें ना, मैं अक्सर इनसे वो जो मस्जिद अक्सा वाला सवाल करता होता हूँ साहिल, बल्कि आप भी उस दिन हम किसी दिन दोबारा इस पर स्ट्रीम भी करेंगे कि जो सूरह बनी इसराइल सूरह बनी
है। कोई भी टाइम पे यू ये अपना ही चैनल समझिए। ट्यूसडे फ्राइडे साढ़े नौ बजे हम स्ट्रीम करते हैं इस चैनल पे, सैटरडे एडमसीकर साहब के चैनल पे।
जी, जी, मैं I will definitely join you.
अभी।
ExmuslimDebate देखना आपको पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।